इस सभामे उपस्तित आदंडे राहूल गांदी जी, मलिका अर्जुन खर्गे जी, शराद पवार सहाब जी, उदब ठाकरे सहाब जी, प्रियंका गांदी जी, फारुक अब्दुल्ला जी, माने अम्बेदकर सहाब जी, महागरवंधन के इंडिया अलाइंस के सभी नेता गन, सभी कारिकर्ता गन, सभी पददिकारी गन, मुंबई और महराज से आए हुए, सभी हमारे बुज़र्ग अभिवावकों का पैर चूकर के प्रणाम करते हैं, माताएं बेहनों को नवश्कार करते हैं, और अपने नौजवान युवा साथियों को यही से गले लगा करके लेका काम करते हैं, देखिए, आज मुंबई में अंतिम दिन भारत जुरू यात्रा का रहा है, और सबसे पहले हम राहुल गांदी जी को दिल से धन्यवाद देते हैं, कि पूरे देश में नोने यात्रा किया, चाहे कश्मीर से कन्या कुमारी हो, या पश्मी राज्यों से लेकर के हमारे नौर्थी स्टेट से लेकर के, हर जगर राहुल जी ने यात्रा की है, और एक पैगांब एक शन्देश देने का काम किया है, जो की आज के दोर में बहुत ही जरूरी है, प्रसांगिक है, आज एक तरफ जहां नफरत फैलाया जा रहा है, जहां टक्रार की बात की जा रही है, जहां प्रॉपगेंडा किया जा रहा है, जहां देश के सन्वधानिक संस्थानों को हाईजैक किया जा रहा है, अस्थाई सरकारों को, चुनूई हुई सरकारों को, लोक तंतर में मद्दान जो आप लोग ने किया, वैसी सरकारों को खरीदा जा रहा है, एडी सी बियाए के जरिये डढा करके तोड़ा जा रहा है, गिराया जा रहा है, जहां सच नहीं केवल जूट का प्रपगेंडा चलाया जा रहा है सन्विधान लोगतंत्र पे खत्रा है वहाँ आदर ने राहूल गांदी जी ने सभी लोगों को जोड़ने के लिए देश के लोगतंत्र को बचाने के लिए देश के सन्विधान को बचाने के लिए की जूने के लिए इन्हों ने जो भारत जोरोयात्रा किया है इसके लिए हम दिल से धनिवाद इनको देना चाहते हैं कॉंघ्रेस पार्टी को देना चाहते हैं aujourdिजने और यह बैठे हुए सभी महाङद बंदर और इंडिया उ mente के जो भी हमारे नेता है उनको भी हम धन्यवाद देते हैं कि इस दौर में जहां पूरी ताकते लगाई गई हो डड़ाया जारा हो लोगों को लालच दिया जारा हो लेकिन हम सब लोग मिल करके इस देश के सन्विधान और लोकतंत्र भाईचारा और जो इस देश की खूपसूरिती डाइवर्चिटी है उसको बचाने के लिए एक जुठूएं हैं कोई मोदी जी को हराने के लिए जो देश को बाटना चाहती है उसके लिए हम लोग एक हुए हमारी लड़ाई वेक्तिगत मोदी जी से हम इच्छा जी से नहीं है हम लोग तो हमेशा से उन विचा धारा के लोगों से लड़ाई लर्दे का काम किये हैं जिन्नों ने हमेशा से जिनका अज़ादी में कोई य जो तिरंगाना फेराए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बड़े देश बगते हैं अरे मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर अपना दुश्मन है तो बेरोजगारी है महेंगाई है आज गरीबी है वो सबसे बड़ा दुश्मन है आज मुद्दे की बात नहीं होती मोदी जी समुंदर के अंदर चले जाएंगे कार्ट बिछा करके बैठ रहेंगे उसकी चर्चा होती है लेकिन किसान भाईयों का आए दुगुना का वादा किया था जब हम लोग सवाल पूछते हैं राहूल जी सवाल पूछते हैं क्या हुआ दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंदरा पंदरा लाग का तब ये गोदी मीडिया और भाजपा के कुछ लोग एनर्जी ड्रिंक पी करके हम लोगों को गाली देने का काम करते हैं और पट्टा की जो रैली हुई दस लाग से भी जादा लोग आए पट्टा में जन विश्वास रैली हम लोगों ने किया और आज का जो जन सहलाब दे करके फिर से मीडिया के लोग और भाजपा के लोग एनर्जी ड्रिंक पीना पड़ेगा अरे डरने वाले लोग नहीं है यहाँ हम लोग लडने वाले हैं अपने लिए नहीं आपके लिए लड़ने आए हैं आपके लड़ाई लडनी है इसलिए हम यह पैगाम लेकर क्या आएं लालू जी का डॉक्तर के सलापे ज़्यादा घूम्डे से मना किया गया है लेकिन लालू जी अभी भी तैयार है मोदी जी का दवाई करने के लिए उनको कितना भी सताया जाए डराया जाए उनका बाल पग्या इन से लड़ते लड़ते लेकिन वो डरे नहीं जुके नहीं आज माराष्ट में खास और पे बंबई में राहुल जी ने निमंतरन दिया और हम लोग यहां आए हैं और यहां बिहार के लोग भी काफी बड़ी तादाद में बसते हैं हम रहुआ लोग इनके भी कहतनी बाच के रही आई भाजपा के लोग से इन लोग गोबर को भी हलुआ दे करके परोज देता है इतना जूत बोलते हैं हम तो पहले भी कई भार के हैं मोदी जी प्रधानमती है ठीक है लेकिन साथ ही साथ वो जूत बोलने के फैक्टरी मोदी जी जूट बोलने के मैंडिफेक्चरर भी है होल सेलर भी है और डिस्ट्रिब्यूटर भी है यह उनका काम है हम लोग सचे लोग हैं और सचे लोगों को कितना भी डराओगे डरते नहीं साच को आज क्या उसलिए हम लोग लड़ेंगे इनके गीदर भबकी से हम लोग डरने वाले हैं आप बता हम लोग डरोगे लड़ाई लड़ोगे कि नहीं लड़ोगे साथ दिजेगा न सबका हम तो कहना चाहते राउल गांधी जी जो यात्रा किये ये भो सकता है पहला चरण हो लेकिन यात्रा तो हमेशा हम लोगों को करना पड़ेगा चाहे सत्ता में आए या ना आए हमको जनता के बीच उनके सुक का दुखधर का बागिदार बनना पड़ेगा हमेशा जनता के बीच रहना होगा क्योंकि इन लोगों ने इतना नफरत फैलाया है आप उसमे इतना भेद भाव करा दिया है कि आज सोचना पड़ेगा कि इस भेद भाव नफरत को मिटाने में कितने साल लगेंगे इसके लिए हमको हमेशा सब लोगों के बीच जनता के बीच रहना होगा और जो प्यार का और जो आप कहते हैं जो दुकान खोला है महबबत की दुकान इसको बंद मत कीजेगा कभी हमेशा आगे जन्डा बुलंग करने का काम कीजेगा आज यहां शरत पवार जी भी हैं उद्दव जी भी हैं आपको पता है ओपरेशन लोटस हो रहा था यहां विधायकों को खरीदा जा रहा था डराया जा रहा था यह एक बात बता देते हैं आज महराश्चा सरकार में जितने लोग बैठे हैं कोई लीडर नहीं है सब बीलर है शरत जी के नाम पे एंसीपी के नाम पे वोट लेगे भाजपा से डीलिंग कर लेगे रावल गांधी जी के नाम पे वोट लेगे भाजपा से डीलिंग कर लेगे सिफ सेना उद्धव जी के नाम पे वोट लेगे भाजपा से डीलिंग कर लेगे यह लोग केवल डीलिंग करते हैं इसलिए वहाँ कोई भी लीडर नहीं सब डीलर बैठा हुआ है और जो डरे डरे लोग गए गए अच्छा हुआ चले गए उससे कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है हमको कितना भी मिटाने का कोशिश करोगे फिर से हम कारवा बनाने का होसला रखते हैं उसलिए हम सब लोग यही आए कि जन्ता आप सब लोग हमारे मालिक हैं और आप लोगों का अर्शिर्वाद मिलता रहना चाहिए अरे महराश्या में तो कम से कम विधायकों को लेगें बिहार में तो हमारे चाचा को ही हाईजाकर लिया बड़ा सुनते हैं मोदी जी बार बार कहते हैं बार बार कहते हैं कि मोदी जी की गारेंटी जो है सबसे मजबूत वाली गारेंटी है हम मोदी जी को चालेंज करते हैं मोदी जी सबसे पहले बाद में जो गारेंटी देना देना लेकिन अगर मेरा चाचा का गैरेंटी दे के दिखा दो पहले कि वो फिर से पढ़ते ही कि नहीं पढ़ते ही है तो हम लोग चड़ो बियार में चाचा जी गए तो गए हमारी शुब कामना है बड़े हैं अभी वाबक है लेकिन आहां वहां जो अवाम का टाकत मिल रहा है रावल जी आये थे सब लोग आये थे जो प्यार मिल रहा है वो हम इतना आप लोगों को कह सकते हैं कि बिहार में भाजपा जो भी सोश्ती हो सर्वे वाले कुछ भी दिखाते हों गोदी मीडिया के लोग लेकिन बिहार में इस बाठ चोहकाने वाला रिजल्ट हम लाकर के देने का काम करेगे और आप लोगों को भी कहेंगे कि एक जूठ हो जाएए एक जूठ करके लड़ाई लड़िए ये मोदी जी क्या बोलते हैं दो करोर हम मोदी जी को चालेंज करके बोलते हैं 17 महेंने इवल, डिप्टी सीम, हम बिआर के रहे ह 쿠ःस के रहे हैं, पांच लाख लोगों को सड़कारी नौकरी दिया, मोधी जी अपने दस साल में भीご पांच लाख या, यतना नौकरी दिया ये बता नहीं चाहते, चालेंग देते, सबसे जादा बहाली रेलवेग आता था सब चीज प्राइविटाइज कर दिया गया खतम कर दिया गया आर्मी में आता था उसको जो है क्या किया आप सब लोग जानते हैं कॉंट्राक्ट पे सारा चीज कर दिया गया तो इसलिए आप सब लोगों का प्यार मिलता रहें जादा सबें हम नहीं लेंगे सभी गन्मान व्यक्तियों को हमारे अभिवाबक नेताओं को आप लोगों को संदेश देना है वो अपनी बात को आप लोगों के समख्ष रखेंगे लेकिन आप सब लोग एक डाना लगाईएगा हम बोलेंगे भाट पा भगाओ आप सब बोलना देश पचाओ भाट पबगाओ भाट पबगाओ पहुट बहुत धन्यवाद जय हिंद जय महराष्टा धन्यवाद एजय स्वी जी